Cafe Jaisi garlic bread आज हम लोग घर में बनाते हैं। देखिए कितनी टेस्टी बनी है। मैं आपके साथ दो तरीके शेयर करूंगा इसको बनाने के, oven के साथ और बिना oven भी, तो ज़रूर से ट्राई करिएगा। और मेरे चटोरों कैसे हुआ आप, चलिए Cafe Jaisi garlic bread बनाते हैं चीज़ टॉपिंग वाली। garlic bread बनाने का सबसे मुश्किल स्टेप है लहसुन को तैयार करना, स्पेशली अगर वो ऐसी छोटी-छोटी कलियाँ हो तो। मैंने यहाँ पर 20 कलियाँ इस्तेमाल करी है, अगर आपके पास बड़ी कलियाँ हो तो 10 भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इनको बारीक काटना है, काटने के बाद ये रेडी हो जाएंगे। आप चाहो तो Garlic को ग्रेट भी कर सकते हो। अब चलिए Garlic Butter बनाते हैं। एक बाउल में मैंने ये 100 ग्राम Butter इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास हार्ड Butter हो तो 25 ग्राम Butter को आप पिघला लीजिएगा और 75 ग्राम Butter उसमें मिला दीजिएगा। सारा Butter 10 मिनट में नरम हो जाएगा। Butter नरम होना चाहिए दोस्तों, उस बात का ध्यान रखना है। अब इसमें Dhaniya डालेंगे। कैफ़े में पार्सले डाला जाता है जिसमें फ्लेवर थोड़ा सा कम होता है, लेकिन नॉर्मली इटालियन रेसिपीज़ में ऐसे पार्सले डालते हैं। मेरे पास नहीं था, मैंने Dhaniya इस्तेमाल किया है तो थोड़ा सा कम डाला है, एक बड़ा चम्मच। अब इसमें हम लोग Garlic डाल देंगे और थोड़ा सा नमक। इन सभी को अच्छी तरह मिक्स करना है और चम्मच से ऐसे 15-20 सेकंड तक फेंटिएगा। इससे अपना जो garlic Butter है वो क्रीमी बनता है। अपना फ्रेश garlic Butter बिल्कुल रेडी है। आप इसको ऐसे बनाकर फ्रिज में भी रख सकते हो चाहो तो, लेकिन फ्रेश का अलग ही मज़ा है दोस्तों। अब चलिए टॉपिंग की बात करते हैं। वैसे टॉपिंग करना ऑप्शनल है, कुछ कैफ़े वगैरह करते हैं। हम लोग Cheddar Cheese इस्तेमाल करेंगे, इसमें फ्लेवर ज़्यादा होता है। अगर ये नहीं हो तो आप प्रोसेस चीज़ भी इस्तेमाल कर सकते हो। और जो पिज़्ज़ा वाली चीज़ आती है ना मोज़रेला, उसको भी मिक्स करेंगे। मैंने यहाँ पर एक बोल में सेम क्वांटिटी इस्तेमाल करी है, एक हिस्सा Cheddar Cheese और एक हिस्सा Mozzarella Cheese। पिज़्ज़ा के लिए normally two is to one follow करते हैं, मतलब मोज़रेला डबल होती है, चेडर आधी होती है। चीज़ भी बिल्कुल रेडी है। इसके जगह आप चीज़ क्यूब्स भी इस्तेमाल कर सकते हो, उसमें भी बढ़िया टेस्ट आता है। उसमें भी Cheddar Cheese होती है ना। अब चलिए ब्रेड के पास जाते हैं। ब्रेड का इंतज़ाम करने के लिए मैंने यहाँ पर Burger Bun इस्तेमाल किया है। इसमें सेम शेप आपको मिलेगी। कोने का हिस्सा मैंने थोड़ा छोटा काट दिया, इसलिए एक बार उसको साइड में रख रहा हूँ। ऐसे आप आधा आधा इंच के स्लाइसेस बना लीजिएगा और देखिए एकदम परफेक्ट लग रही है ना कैफ़े जैसी। एक बड़े साइज़ के ऐसे Burger Bun से आप 5 पीस तो आराम से बना पाओगे। अपनी ब्रेड बिल्कुल रेडी है। मैं आपके साथ दो तरीका शेयर करूंगा garlic bread बनाने का।
दोनों का तैयार करने का स्टेप तो सेम ही है। ब्रेड में हम लोग Garlic Butter लगाएंगे, कम क्वांटिटी में लगाइएगा लेकिन अच्छे तरह फैलाना है। अगर कोने-कोने में रह गया Butter लगाना तो वहाँ पर बहुत कड़ी हो जाती है ब्रेड, जैसे हम लोग रस खाते हैं ना चाय में डुबोकर, उतनी कड़ी हो जाती है। तो अच्छे से फैलाइएगा क्योंकि एक ही तरफ लगाना है। नीचे की तरफ भी अगर Garlic Butter लगाएंगे तो ब्रेड ऑयली हो सकती है, ग्रीसी हो सकती है। एक एक कर कर मैंने बहुत सारी ब्रेड में ऐसे Butter लगा ली है। Butter की साइड ऊपर रखी है और नीचे की तरफ कुछ भी नहीं है। garlic bread बिल्कुल रेडी है। कुछ कैफ़े इसमें ऊपर मेयोनीज़ भी लगाते हैं, आप चाहो तो लगा सकते हो। उसके दो तीन कारण हैं, वो कभी और डिस्कस करेंगे। अभी तो बहुत सारी garlic bread की रेसिपी बनानी है। टॉपिंग करना ऑप्शनल है, लेकिन टॉपिंग जब चीज़ की करते हैं तो बहुत टेस्टी लगती है। इसी वजह से मैंने यहाँ पर एक लेयर बिछा दी है चीज़ की। अगर आप चीज़ क्यूब इस्तेमाल कर रहे हो उसको आप है ना ग्रेट कर कर इस्तेमाल करिएगा, क्योंकि इसमें Mozzarella Cheese मिक्स करी गई है। इसी वजह से मैंने इसको ऐसे ही फैलाया क्योंकि वो पिघल जाती है। चीज़ टॉपिंग वाली अपनी garlic bread रेडी है, बिल्कुल कैफ़े जैसी। अभी मैं आपको इसके दो तरीके दिखाता हूँ सेकने के। पहला तरीका हम लोग गैस में बनाएंगे, तो आप कोई भी ढक्कन वाला पैन ले लीजिए, फ्राई पैन हो तो बढ़िया रहेगा, वरना आप तवे पर एक भगोना से ढककर भी बना सकते हो। मैंने ये फ्राई पैन अभी गैस पे रखा है, गैस बंद है। इसमें हम लोग अपने garlic bread रख देंगे। चार पाँच छः पीस जितने अच्छे से फिट होते हो उतने आप रख दीजिए और फिर ढक्कन लगा देंगे। नीचे की तरफ तेल Butter कुछ भी नहीं लगाना है। ढक्कन लगाने के बाद गैस को ऑन करेंगे लो फ्लेम पर और इसको हम लोग चार मिनट के लिए सेकेंगे। फ्लेम कम से कम रखनी है वरना अपनी ब्रेड नीचे से जल सकती है। तीन साढ़े तीन मिनट के बाद आप एक बार ओपन कर कर चेक कर लीजिएगा, नीचे की तरफ से लाइट ब्राउन होनी चाहिए। अभी मैं खुद ही कैमरा पकड़ रहा हूँ एक हाथ से और इनको चेक कर रहा हूँ तो आपको नहीं दिखा पाया अच्छी तरह, लेकिन ये बिल्कुल रेडी लग रही है। साढ़े तीन मिनट हुई है बिल्कुल। मैंने अब गैस को बंद कर दिया है, ढक्कन फिर से लगा दिया और इसको डेढ़ दो मिनट के आसपास ऐसे ही रहने देंगे। जो बची कुची हीट है ना पैन के अंदर, उसके वजह से चीज़ और ज़्यादा मेल्ट हो जाएगी। तो दो मिनट के बाद आप अभी देख सकते हो मैंने दीदी को कैमरा दे दिया है ताकि अच्छी तरह दिख जाए सीन। ब्रेड एकदम बढ़िया तरीके से सिकी है, सुपर क्रिस्पी है नीचे की तरफ से और ऊपर जो चीज़ है अच्छी तरह मेल्ट हुई है। मैंने इसमें Chilli Flakes और थोड़ा सा कोरिएंडर भी स्प्रिंकल किया था सजाने के लिए और आप चीज़ पुल देख सकते हो, बढ़िया बनी है ना। ये था फ्राई पैन में बनाने का तरीका। अब मैं आपके साथ oven में बनाने का तरीका शेयर करता हूँ। तो oven में बनाने के लिए आप हाईएस्ट टेम्परेचर जो पॉसिबल हो oven में, यह oven में 250 डिग्री है सेंटीग्रेड, उसमें मैंने टोस्ट मोड पे oven को 10 मिनट के लिए प्रीहीट किया था। टोस्ट मोड मतलब ऊपर का रॉड और नीचे का रॉड दोनों ऑन था और फिर हम लोग इसके अंदर रख देंगे ब्रेड।
garlic bread को बनाने के लिए सेवन टू एट मिनट्स लगते हैं। सात से आठ मिनट में अपनी garlic bread रेडी हो जाएगी। गलती से वीडियो लेते समय मेरे से बेक मोड में चला गया था नॉब, तो आप देख सकते हो मैंने इसको फिर से टोस्ट मोड में कर दिया है। टोस्ट मोड मतलब bottom rod and top rod दोनों रॉड ऑन है। पाँच मिनट के बाद हम लोग इसको चेक करेंगे। बहुत सारे oven में अंदर की तरफ ज़्यादा हीटिंग होती है, तो इसमें भी वही प्रॉब्लम है। पूरी पाँच मिनट हो चुकी है। मैं अभी ये ट्रे को निकाल कर उल्टा कर रहा हूँ ताकि जो बाहर की तरफ ब्रेड थी उसमें भी ब्राउनिंग अच्छी तरह हो जाए। बस दो मिनट और सेकेंगे और अपनी garlic bread बिल्कुल रेडी हो जाएगी। अभी आप देख सकते हो कितनी परफेक्ट ब्लिस्टरिंग आई है अपनी चीज़ में। मैंने यहाँ पर Cheddar Cheese और Mozzarella Cheese सेम क्वांटिटी में मिक्स करी थी ना, एकदम परफेक्ट लग रहा है ना। तो चलिए अब इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप इसमें थोड़ा सा Chilli Flakes और Dhaniya से garnish करिएगा, बहुत टेस्टी लगता है। देखिए चीज़ पुल भी बहुत अच्छा है। कैसी लगी रेसिपी दोस्तों? अच्छी लगी तो लाइक, नहीं अच्छी लगी तो सैड इमोजी या फिर डिसलाइक बटन। और मैंने टेलीग्राम पे चैनल स्टार्ट किया है जहाँ पर आपको डेली नोटिफिकेशन मिलेंगे नई नई रेसिपीज़ के, तो CookingShooking को ज़रूर से फॉलो करिएगा। और यूट्यूब फेसबुक में लाइक सब्सक्राइब फॉलो शेयर करना है तो वो सब कर लीजिएगा अगर आपको अच्छा लगा वीडियो तो। Bye bye.